याईरी टीवी पेसंट प्रगतिशील एक्ता संग ज्वाहर कैम्प के अध्यक्ष संजय गुपता उपाध्यक्ष राजु सिंग सचिव मनीश कुमार मीडिया प्रभारी विजय कुमार जासाई उनकी पूरी टीम में एक पर एक गुदरी के लाल छुपे हैं जो स्रम शेत्र को पॉस्षेत्र में से ब प्रगतिशील एक्ता संग ने बच्चों की टोली को गांधी बनाकर घर-घर स्वच्छता के फायदे बताते हुए जागरुकता अभियान चलाकर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के सपने को साकार करने का प्रयास करते दिखें प्रगतिशील एक्ता संग के युवा पधादी कारियों को इस बात का दुख है कि उनके इन सकारात्मक कारियों को सराहने के लिए आगे बढ़कर जिसे आना चाहिए वे खामोश रहें आप खुद देखें प्रगतिशील एक्ता संग द्वारा आयोजित कारिक्रम पर आधारिक विशेश रिपोर्ट देश से अपनी आदा इना गरियां के लिए वे खामोश रिपोर्ट सच भारत का इरादा करियों हमने देश से अपनी एवादा करियों हमने कॉंग्रिस ने चुनाव आयोग द्वारा शनिवार को संबादाता संमेलन का समय बदले जाने को लेकर आयोग की स्वतंतरता पर सवाल खड़े किये और परोक्ष रूप से यह आरोप लगाया कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की जन सवा की वज़ा से आयोग नहीं है कदम उठाया है परिवहन विभाग ने साफ किया है कि दिल्ली से सटे राज्यों की टेकसी दिल्ली में एक से दूसरी जगह की सेवाई नहीं दे पाएगी अगर वह दिल्ली से सवारी लेती है तो सिर्फ अपने ग्रिह राजी के शेहर के लिए यात्री ले जाएगी भूजल के अधादुन, दोहन और जल शोधन संयंत्र से अनियमित आपूर्ती के कारण गुरुग्राम के कई हिस्सों में पेजल का संकट गहरा गया है वोट बैंक की राजनीती करने वालों पर निशाना साथते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि ऐसी राजनीती केबल चुनावों तक सीमत नहीं रहती बल्कि पूरी विवस्ता को तबाह कर देती है चुनाव आयोग ने मध्यप्रदेश, राजस्थान, छक्तिसगड और मिजोरम में विधानसवा चुनावों की तारीख का एलान कर दिया है इसी के साथ चारो राज्यों में आचार सहिंता लागू हो गई है दिल्ली में हवा के रुख में बदलाओ के कारण वायो गुडवत्ता लगातार दूसरे दिन भी खराब बनी रही अधिकारियों ने कहा कि हवा अब पराली जलाए जाने वाले इलाकों से बह रही है पैट्रोल डिजल की बड़ती कीमतों में थोड़ी सिराहत मिलने के बाद कीमत में फिर उछाला आया राजधानी में पैट्रोल पर 18 पैसे का इजाफा हुआ जिससे पैट्रोल की कीमत 81 रुपे और 60 पैसे प्रति लीटर हो गई वही डीजल की कीमत में 29 पैसे का इजाफा हुआ जिसके बाद डीजल की कीमत 70 रुपे 24 पैसे प्रति लीटर हो गी कॉंग्रेस और मोधी सरकार चुनावी बिगुल फूख चुकी है वही पांच राज्यों की 83 लोकसभा सीटों पर प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी और भाजपा अध्यक्ष अमिच्छा की अगनी परिक्षा है 24 दिन से हर्ताल पर चल रहे सफाई करमचारी बड़ी आस लेकर इस्ट एम सीडी हेड़कॉर्टर पहुंचे थे सुबस से शाम तक चले फुल ड्रामे का रिजल्ट हर्ताली यूनियोनों के बीच फूट के रूप में सामने आया IRCT होटल घोटाले मामले में दिल्ली की पट्याला हाउस कोट में RJD नेता तेजस्वी यादो बिहार की पूरू मुख्य मंत्री ग्रावडी देवी और उपस्थित अन आरोपियों को नियमित जमानत देवी